अरे मम्मा, ये आपके पास पाकिस्तान के झंडे कहाँ से आ गए? हम तो इंडिया के जंगल में रहते हैं ना। मानो चिड़े, जब तुम अंडे में थे तो मैं पाकिस्तान के जंगल में रहा करती थी। फिर उसके कुछ टाइम के बाद मैं इंडिया आ गई थी। और फिर आज जब मैंने अपना पुराना सामान निकाला तो उसमें से मुझे ये पाकिस्तान के झंडे मिले। तो फिर मम्मा, हम क्या करेंगे इन झंडों का? जंगल में ऐसे बहुत पक्षी हैं जो पाकिस्तान के हैं। देखना, वे पक्षी मुझसे ये झंडे ज़रूर खरीद लेंगे। मुझे थोड़े पैसे ही मिल जाएँगे।
मीनू चिड़िया वे पाकिस्तान के झंडे लेकर अपने घर से बाहर चली जाती है।
झंडे ले लो, झंडे ले लो, पाकिस्तान के हरे हरे झंडे ले लो। अरे तोती बहन, वो देखो, वो मीनू चिड़िया हमारे इंडिया के जंगल में पाकिस्तान के झंडे क्यों बेच रही है? हम्म आई है ना ये पाकिस्तान से। जब से ये आई है, मुझे तो ये चिड़िया ठीक नहीं लगती।
तोती और कबूतर फिर मीनू चिड़िया के पास चले जाते हैं।
ये तुम क्या कर रही हो? क्या तमाशा है ये? तुम्हें पता नहीं कि 15 अगस्त आने वाली है। तुम्हें तो इंडिया के झंडे बेचने चाहिए। ऊपर से तुम ये पाकिस्तान के झंडे बेच रही हो। पर मेरे पुराने सामान में ये पाकिस्तान के झंडे रखे हुए थे। मैंने सोचा कि इसे बेचकर ही थोड़े पैसे कमा लूँगी। झूठ ना बोलो मीनू चिड़िया, तुम पाकिस्तान की हो। पाकिस्तान से तो प्यार करोगी ही ना। क्या बातें कर रहे हैं आप दोनों? क्या इंडिया, क्या पाकिस्तान? ये धरती तो एक ही है ना। हम सबको प्यार मोहब्बत के साथ रहना चाहिए। बस, अपनी बकवास अपने पास रखो मीनू चिड़िया। तुमने ये बहुत गलत किया। बहुत प्यार है ना तुम्हें पाकिस्तान से। बस, अब तुम्हारी इस जंगल में कोई जगह नहीं। निकलो निकलो यहाँ से। हाँ अभी के अभी पाकिस्तान चली जाओ और वापस कभी ना आना यहाँ। क्या? ये क्या बोल रहे हैं आप दोनों? मैं तो इसी जंगल में रहना चाहती हूँ।
तोती गुस्से में मीनू चिड़िया के पाकिस्तान के झंडे उठाकर फेंक देती है और वे दोनों पक्षी आखिरकार मीनू चिड़िया को इंडिया से निकाल ही देते हैं।
अरे मीनू चिड़िया, तुम बहुत खुशी हो रही है तुम्हें देखकर। इतने दिनों के बाद आई हो तुम पाकिस्तान। मीनू चिड़िया, क्या बात है? तुम इतनी क्यों परेशान हो? और मानो चिड़ा कहाँ है? कहीं उसे कुछ? नहीं नहीं, मानो चिड़ा ठीक है बिल्कुल। वो इंडिया के पक्षियों ने मुझे पाकिस्तान के झंडे बेचने पर इंडिया से ही निकाल दिया। और ऊपर से मेरे पाकिस्तान के झंडे भी फेंक दिए। बहुत बुरा लगा मुझे। क्या हमारे पाकिस्तान के झंडे ज़मीन पर फेंक दिए? ये तो बहुत गलत किया इंडिया के पक्षियों ने। जाने दो ना कालू कौवे, बस तुम इंडिया के जंगल जाकर मेरे मानो को वापस ले आओ। नहीं नहीं, ऐसे कैसे जाने दूँ? मुझे बहुत गुस्सा आ रहा है। आखिर हमारे झंडे को ज़मीन पर कैसे फेंका? हाँ हाँ चलो चलो, तोते राजा के पास चलते हैं और उन्हें बताते हैं जाकर सब।
वे दोनों पक्षी मीनू चिड़िया को लेकर पाकिस्तान के तोते राजा के पास चले जाते हैं।
और कालू कौवा बड़े गुस्से में तोते राजा को सब बताता है।
तोते राजा, चौदह अगस्त और 15 अगस्त दोनों देश की आज़ादी का दिन आ रहा है, उन्हें माफ़ कर दें आप।
ऐसे कैसे माफ़ कर दूं? उन पक्षियों ने हमारे मुल्क के झंडे को ज़मीन पर फेंका, हमारे लिए ये बहुत बड़ी बात है। मंत्री जी, फ़ौरन इंडिया के जंगल जाओ और उनको खबर कर दो कि 15 अगस्त वाले दिन हम उनके जंगल को ख़त्म कर देंगे, किसी को नहीं छोड़ेंगे हम। जो हुक्म आपका राजा जी, मैं अभी जाता हूँ। जग्गू पक्षी एक खत लिखकर इंडिया के जंगल चला जाता है और वे इंडिया के उल्लू महाराज के सैनिक को अपना खत देकर वहां से चला जाता है।
क्या क्या लिखा है इसमें कि हमारी आज़ादी वाले दिन तोता राजा हमारे जंगल पर हमला करने आ रहा है? इतनी हिम्मत उसकी, हम भी किसी से कम नहीं हैं। सैनिक, अपने सैनिकों को जमा करो और खबर करो कि पाकिस्तान की आज़ादी के दिन 14 अगस्त को हम पाकिस्तान के जंगल पर हमला कर देंगे। और जाओ अभी के अभी पाकिस्तान के तोते राजा को हमारा ये संदेश भिजवाओ।
थोड़ी देर के बाद तोते राजा के पास भी इंडिया का संदेश पहुंच जाता है।
हाय रे, ये मेरी वजह से क्या हो गया? दोनों देशों में इतनी बड़ी जंग छिड़ गई। चौदह अगस्त और 15 अगस्त को तो खुशियां मनानी चाहिए, परंतु जंग होने वाली है, ये तो बिल्कुल ठीक नहीं। मैंने सब गड़बड़ कर दी। अगर ये जंग हुई तो दोनों जंगलों को भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। नहीं नहीं, मुझे सब ठीक करना होगा और दोबारा से दोनों देशों की आपस में दोस्ती भी करवानी होगी।
मीनू चिड़िया काफी सोचती है, तभी थोड़ी देर के बाद मीनू चिड़िया को काफी बढ़िया उपाय मिल जाता है और फिर मीनू चिड़िया तोते राजा के पास आकर उससे कुछ पैसे उधार पर मांगती है।
शुक्रिया तोते राजा, मैं आपके ये पैसे जल्दी आपको लौटा दूंगी।
मीनू चिड़िया फिर उन पैसों से काफ़ी बढ़िया बढ़िया गिफ्ट खरीद लेती है और वे सारे गिफ्ट और चिट्ठी एक टैक्सी में रखकर इंडिया के जंगल चली जाती है।
अरे वाह भाई वाह, पाकिस्तान की तरफ से इतने बढ़िया बढ़िया उपहार आए हैं। हाँ उल्लू महाराज, आप ये संदेश पढ़ें। इस संदेश में तोते राजा ने आपके लिए कुछ लिखा है।
उल्लू महाराज वे चिट्ठी लेकर चिट्ठी पढ़ने लगता है।
उल्लू महाराज, आप तो हमारे पुराने दोस्त हो। हम आपकी आज़ादी वाले दिन आप पर हमला करने नहीं बल्कि इंडिया की आज़ादी का दिन मनाने आएंगे। महाराज जी, ये तो बहुत ही अच्छी बात हो गई। अब तो पाकिस्तान से हमारी सुलह हो गई। हाँ उल्लू सैनिक, अब तो बहुत बढ़िया तैयारियां होनी चाहिए, क्योंकि खुद हमारे दोस्त तोते राजा हमारे जंगल में आ रहे हैं।
फिर उल्लू महाराज भी काफी सारे तोहफे और एक चिट्ठी अपने सैनिक के हाथों पाकिस्तान भेज देते हैं।
राजा जी, ये हमारे उल्लू महाराज ने आपके लिए कुछ तोहफे और ये चिट्ठी भेजी है।
इतने सारे तोहफे और ये चिट्ठी भी, क्या लिखा है इस चिट्ठी में?
तोते महाराज भी फिर वे चिट्ठी पढ़ने लगते हैं।
तोते राजा, हम 14 अगस्त वाले दिन आपके जंगल में आपकी आज़ादी का दिन मनाने आएँगे और हमारी तरफ़ से कुछ तहाइफ भी हैं, उसे भी आप ज़रूर कबूल कर लें।
वे चिट्ठी पढ़कर तोते राजा भी काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाते हैं।
तैयारियाँ करो तैयारियाँ करो, चौदह अगस्त वाले दिन खुद उल्लू महाराज हमारे जंगल में आ रहे हैं।
बस फिर एक हफ़्ते के बाद चौदह अगस्त का दिन आ जाता है। इंडिया के उल्लू महाराज बहुत खुशी खुशी पाकिस्तान में पहुँच जाते हैं और आज के आज़ादी के दिन वे केक काटकर बहुत ज़्यादा खुशियाँ मनाते हैं।
राजा जी बहुत बहुत बधाई हो चौदह अगस्त की।
शुक्रिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
फिर अगले दिन 15 अगस्त को काफ़ी बढ़िया तैयारियाँ हो जाती हैं। थोड़ी देर में इंडिया के तोते राजा भी इंडिया पहुँच जाते हैं और आज वे भी इंडिया की आज़ादी का दिन बहुत खुशी खुशी एक साथ मनाते हैं।
महाराज जी मुबारक हो, 15 अगस्त आज़ादी का दिन आपको बहुत मुबारक हो।
धन्यवाद तोते राजा जी, आप यहाँ आए, मुझे बहुत खुशी हुई।
कबूतर भाई, तोती बहन, 15 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। मैं मानती हूँ पाकिस्तान और इंडिया दो अलग अलग देश हैं, परंतु हमारे दिल तो कितने मिलते हैं। बस अब हम दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता, हम एक हैं।
इस तरह 15 अगस्त के दिन भी दोनों देशों के महाराज एक साथ मिलकर आज़ादी का दिन मनाते हैं।
ये लो बेटा, ये आखिरी की थोड़ी सी दाल पड़ी थी जो मैंने बना दी, चलो अब जल्दी से खा लो इसे। पर मम्मा ये तो बहुत थोड़ी सी है, अगर मैं ये खा लूँगी तो फिर आप क्या खाओगी? अरे मेरा छोड़ो, मेरा पेट भरा हुआ है, मैंने तो दाल बनते हुए ही खा ली थी, अब बस ये तुम खा लो। नहीं मम्मा, मुझे पता है कि कल रात से आपने कुछ नहीं खाया, ये आप खा लो ना, मेरा तो वैसे भी पेट भरा हुआ है।
इस तरह वे माँ बेटी एक दूसरे को भोजन दे रही थी, क्योंकि वे परिवार बहुत ज़्यादा ही गरीब था। उनके घर में भोजन की बहुत ही किल्लत थी। यही सब हो रहा था कि तभी दरवाजे पे कोई आता है।
अरे खोलो बेटी, मैं बूढ़ा उल्लू हूँ, मुझे कुछ दे दो, बहुत भूखा हूँ मैं कल से।
उस बूढ़े उल्लू की ये बात सुनकर सोनू चिड़िया फौरन से उसे अपने घर में ले आती है।
उल्लू अंकल, आपको बहुत भूख लगी है ना, ये लें, ये भोजन खा लें जल्दी से। पर बेटा, मम्मा मम्मा आप ही तो कहती हो ना कि हमें हमेशा दूसरों की मदद करनी चाहिए, तो बस मैं भी उल्लू अंकल की मदद कर रही हूँ।
वे बूढ़ा उल्लू तो वाकई में बहुत ज़्यादा ही भूखा था। वे जल्दी जल्दी वे सारा भोजन खाने लगता है।
अरे वाह, मज़ा आ गया भोजन खाकर तो। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटी। अच्छा चलो अब मैं चलता हूँ।
ये कहकर वे बूढ़ा उल्लू वहाँ से चला जाता है। दोस्तों, अगर आप सबने इस कहानी को अभी तक लाइक नहीं किया तो जल्दी से कर लें, क्योंकि ये कहानी आगे और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है।
सोनू चिड़िया, वाकई में आज मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि तुमने उस उल्लू की इतनी मदद की। अरे मम्मा, ये क्या? ये उल्लू अंकल तो अपनी सामान की पोटली यहाँ घर पर ही भूल गए। मैं जाती हूँ, वो अभी ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे। मैं उनका ये सामान उन्हें लौटा कर आती हूँ।
सोनू चिड़िया तो भागी भागी उस उल्लू का सामान लौटाने उसके पीछे जाती है।
अरे रुक जाएँ, रुक जाएँ उल्लू अंकल, अपना सामान तो लेकर जाएँ।
वे उल्लू तो रुकने का नाम ही नहीं ले रहा था और वे उड़ता उड़ता काफ़ी दूर आ गया था और फिर वे एक जगह पर आकर बैठ जाता है। फिर सोनू चिड़िया भी उसका पीछा करते करते उसे उसका सामान लौटाने आती है।
हाँ, उल्लू अंकल, उल्लू अंकल, आपने तो आज मुझे थका ही दिया। मैं आपको कब से आवाज़ें दे रही थी, पर शायद आपको मेरी आवाज़ सुनाई नहीं दी।
अरे हाँ, ये तो मैं भूल ही गया था। चलो अच्छा हुआ कि तुम यहाँ पर आ गई।
ये सब तो एक साजिश थी। वे बूढ़ा उल्लू पेड़ से लटकी हुई रस्सी को ज़ोर से खींचता है और तभी एक बड़ा सा जाल आकर सोनू चिड़िया के ऊपर गिर जाता है।
अरे मुझे बाहर निकालो, मुझे बाहर निकालो यहाँ से। ये जाल मेरे ऊपर कहाँ से आकर गिर गया?
बेवकूफ़ चिड़िया, अभी तक नहीं समझी कि ये सारा कुछ मेरा किया हुआ है। मैं जानबूझकर अपनी पोटली तुम्हारे घर पर भूल आया था ताकि तुम मुझे यहाँ पर मेरा सामान देने आओ और मैं तुम्हें पकड़ लूँ।
फिर वे बूढ़ा उल्लू सोनू चिड़िया को पकड़कर अपने साथ ले जाता है। अब तो रात हो जाती है। सोनू चिड़िया के अब तक घर वापस न आने की वजह से मीनू चिड़िया तो अब बहुत ज़्यादा परेशान हो गई थी।
हाय रे, रात हो गई, पर ये सोनू चिड़िया अब तक उस उल्लू का सामान लौटाकर वापस क्यों नहीं आई? मुझे तो बहुत चिंता हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि सोनू चिड़िया रास्ता भटक गई हो। अरे ये इतनी रात को किसका फोन है?
फिर मीनू चिड़िया फ़ोन उठाती है और बात करती है।
चिड़िया, बताओ मैं कौन हूँ? पहचाना मुझे कि मैं कौन बोल रही हूँ? अरे हाँ, ये तो कोई जानी पहचानी आवाज़ लग रही है। देखिए आप जो भी हैं मुझे बता दें, पहले ही मैं बहुत ज़्यादा परेशान हूँ। बाजू चील बात कर रही हूँ मैं, तुम पक्षियों की पक्की दुश्मन। फोन रखो बाजू चील, मुझे तुमसे कोई बात नहीं करनी। कोई बात नहीं, अगर मुझसे बात नहीं करनी तो ना करो, पर अपनी बेटी से तो कर लो। मम्मा, मम्मा मुझे बचा लो, मुझे बचा लो, इस चील ने मुझे पकड़ लिया है। सोनू चिड़िया तुम वहाँ? हाय रे बाजू चील, छोड़ दो मेरी बेटी को, उसने क्या बिगाड़ा है तुम्हारा?
बाजू चील बहुत परेशान थी और काफ़ी ज़्यादा भूखी भी थी, क्योंकि सब पक्षी अब बहुत ज़्यादा होशियार हो गए थे। बाजू चील अब पक्षियों का शिकार नहीं कर पा रही थी।
क्या करूँ, कितने दिनों से भूखी हूँ, परंतु कोई भी पक्षी हाथ नहीं लगा। अगर इसी तरह चलता रहा तो भूख के कारण मैं तो मर जाऊँगी।
तभी बाजू चील को सामने सेब का पेड़ दिखता है।
चलो भाई, अभी ये सेब खाकर ही अपना पेट भर लेती हूँ।
फिर बाजू चील सेब के पेड़ के पास जाती है। जैसे ही बाजू चील सेब खाने के लिए उस पेड़ की टहनी पर बैठती है तो अचानक वे टहनी टूट जाती है और बाजू चील भी नीचे गिर जाती है।
उई माँ, मर गई। अब क्या करूँ? अब तो ये सेब भी मेरे नसीब में नहीं है। मेरे बैठते ही ये टहनी ही टूट गई।
बस इसी बात से बाजू चील के शैतानी दिमाग में एक उपाय आता है।
अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा उपाय है। अच्छा हुआ कि ये टहनी टूट गई और मुझे इतना अच्छा उपाय मिल गया।
थोड़ी देर के बाद बाजू चील ज़मीन में एक बड़ा सा खड्डा खोद लेती है और ऊपर से कुछ झाड़ियाँ बिछा देती है और झाड़ियों के ऊपर बाजू चील कुछ भोजन रख देती है।
बस अब मैं ज़मीन के अंदर छुप जाती हूँ और कोई भी पक्षी भोजन की लालच में यहाँ आएगा तो वे नीचे गिर जाएगा और मैं उसका शिकार कर लूँगी।
बस फिर क्या था, बाजू चील नीचे ज़मीन में आकर छुप जाती है। बाहर से देखने में बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा था कि बाजू चील ने पक्षियों के लिए जाल बिछाया हुआ है। बस तभी वहाँ से कबूतर भी गुजर रहा था।
अरे रे, ये गर्मी तो मार डालेगी मुझे। अब अकेला कमज़ोर पक्षी इस गर्मी में भोजन कैसे ढूंढूं? थक गया मैं तो, परंतु जरा सा भी भोजन नहीं मिला।
तभी कबूतर को सामने ज़मीन पर रखा हुआ भोजन दिखता है।
अरे वाह, इतना सारा भोजन, परंतु आखिर ये किस पक्षी का भोजन है? कौन भूल गया यहाँ पर? क्या पता कोई रहमदिल पक्षी ने भोजन रख दिया हो यहाँ पर, ताकि किसी जरूरतमंद पक्षी को ये भोजन मिल जाए। और मुझसे ज़्यादा जरूरतमंद पक्षी तो अभी और कोई है ही नहीं। चलो भाई, अब जल्दी से ये भोजन ले जाता हूँ और घर में जाकर सुकून से आराम करता हूँ।
कबूतर की मौत बहुत करीब थी। वे भोजन की लालच में भोजन के करीब जाता है और बस उस खड्डे में गिर जाता है।
अरे बचाओ मुझे। वाह भाई, पहला शिकार हाथ लग गया और वो भी कबूतर। अब तो इसे मज़े ले लेकर खाऊँगी।
बाजू चील जरा सा भी नहीं रुकती और उसी समय कबूतर को मारकर खा जाती है। वहीं दूसरी तरफ़ नन्हा कबूतर अपने बाबा को ढूंढ रहा था और काफ़ी ज़्यादा परेशान था।
मीनू आंटी, क्या आपने मेरे बाबा को देखा है? हाँ नन्हे कबूतर, मैंने सुबह कबूतर को भोजन ढूंढते हुए देखा था, परंतु अब तो शाम हो गई, क्या कबूतर अभी तक घर नहीं आया? हाँ मीनू आंटी, बाबा तो अभी तक घर नहीं आए, ना जाने कहाँ चले गए वो। तुम चिंता न करो नन्हे कबूतर, मैं जाकर कबूतर को अभी ढूंढती हूँ।
मीनू चिड़िया काफ़ी देर तक पूरे जंगल में कबूतर को ढूंढती है, परंतु कबूतर तो कहीं नहीं मिलता। वहीं दूसरी तरफ़ अब उस भोजन पर नन्हे तोते की नज़र पड़ जाती है और अब वो भी लालच में आ जाता है।
अरे वाह, इतना सारा भोजन बाबा को दिखाऊँगा, बाबा तो बहुत ज़्यादा खुश हो जाएँगे। चलो जल्दी से इसे ले जाता हूँ, वरना कोई दूसरा पक्षी आकर ले जाएगा।
बस फिर वे नन्हा तोता भी भोजन की लालच में करीब जाता है और वे भी उस खड्डे में गिर जाता है।
अरे वाह, एक और नन्हा पक्षी, मेरे तो मज़े ही आ गए। वाह बाजू चील, क्या उपाय निकाला है तूने? मेरा पेट तो भरा हुआ है, बेचारा मेरा बेटा घोंसले में भूखा होगा। चलो इस नन्हे पक्षी को ले जाकर मैं अपने बच्चे को दियाती हूँ।
बाजू चील रोज़ाना अब पक्षियों का मांस खाती थी और वे अपने बेटे के लिए भी ताज़ा भोजन लेकर आती थी।
वाह मम्मा, अब तो हमारे रोज ही मज़े हो रहे हैं। हम रोज़ाना पक्षियों का मांस खाते हैं, बस जैसा हम चाहते हैं वैसा होता रहे और इसी तरह पक्षियों का मांस हमें मिलता रहे। हाँ हाँ मेरे बेटे, ऐसा ही होगा, तुम बिल्कुल चिंता मत करो। मम्मा, मुझे वे राजू कौवा बहुत बुरा लगता है। अगर वे आपके जाल में कभी फंस जाए तो उसका मांस आप मुझे लाकर देना, मैं खूब मज़े ले लेकर खाऊँगा। ठीक है बेटा, अब मैं चलती हूँ।
अब तो जंगल में काफ़ी सारे पक्षी गायब हो गए थे, जिस कारण जंगल के पक्षी तो बहुत ज़्यादा परेशान थे।
मुझे तो समझ में नहीं आ रहा, ना तो हमारे जंगल में चीलों का खतरा है और ना ही किसी जंगली जानवरों का, तो फिर हमारे जंगल के इतने सारे पक्षी ना जाने कहाँ गायब हो गए। हाँ मीनू चिड़िया, बुलबुल का बच्चा, तोते का बच्चा, कबूतर और नन्हा कबूतर और बाकी बहुत से पक्षी गायब हो चुके हैं। आखिर ये सब कुछ कौन कर रहा है? हम क्या कर सकते हैं, परंतु देखना ये सच भी सबके सामने एक ना एक दिन आ ही जाएगा और मुझे पता चल जाएगा कि आखिर मेरा बेटा कहाँ चला गया।
अगले दिन मीनू चिड़िया भोजन लेकर कोमल चिड़िया की तरफ़ जा रही थी।
मीनू आंटी, आप कहाँ जा रही हो? मैं तो कोमल चिड़िया को भोजन देने जा रही हूँ। क्यों, क्या हुआ? मीनू आंटी, मीनू आंटी, मेरा जंगल की सैर करने का बहुत मन हो रहा है, परंतु बाबा ने मुझे मना किया है कि अकेले में कहीं पर भी नहीं जाऊं। क्या आप मुझे अपने साथ ले जाएंगी? हाँ हाँ राजू कौवे, जरूर, तुम मेरे साथ चलो।
फिर राजू कौवा मीनू चिड़िया के साथ चला जाता है। वापसी पर मीनू चिड़िया और राजू कौवे को वो ही बाजू चील का रखा हुआ भोजन दिखता है।
अरे अरे, वो इतना सारा भोजन। चलो ना मीनू आंटी, हम सारा भोजन ले लेते हैं। नहीं राजू कौवे, वो इतना सारा भोजन है, ज़रूर कोई ना कोई पक्षी रख कर गया होगा, मैं उसे नहीं उठा सकती। मीनू आंटी, आप उठाओ या ना उठाओ, मैं तो ज़रूर उठाऊँगा वे भोजन।
बस राजू कौवा भी लालच में भोजन के करीब जाता है और वे भी उसी खड्डे में गिर जाता है।
हाय रे, ये क्या हो गया? राजू कौवा तो ज़मीन के अंदर चला गया। न जाने ये इतना बड़ा खड्डा कहाँ से आ गया यहाँ पर।
तभी बाजू चील राजू कौवे को खड्डे से निकालकर अपने बेटे के पास ले जाती है।
अच्छा तो ये बाजू चील ने जाल बिछाया हुआ है ताकि वे सब पक्षियों का शिकार कर सके। बाप रे, ये तो राजू कौवे को अपने साथ ले गई। मुझे तो फ़ौरन सब पक्षियों को ये बात बतानी होगी।
मीनू चिड़िया फौरन से पक्षियों को जमा करती है और सारी बात पक्षियों को बताती है।
हाय रे मेरा राजू कौवा, बाजू चील, मैं तुम्हें छोड़ूँगा नहीं। अब पता चला कि ये सारे पक्षी गायब नहीं बल्कि बाजू चील का शिकार बन रहे थे। बस पक्षियों, अब हम और पक्षियों को नहीं खो सकते। अब मैंने सोच लिया है कि हम बाजू चील को उसे उसके तरीके से ही सबक सिखाएँगे। अब तुम्हारा अंजाम बहुत करीब है बाजू चील, अब तुम हमसे नहीं बच पाओगी।
बस फिर सारे पक्षी मिलकर ज़मीन में बाजू चील की तरह खड्डा खोदते हैं और वैसे ही झाड़ियों को बिछा देते हैं और झाड़ियों के पास लाकर वे एक मरे हुए पक्षी को लाकर रख देते हैं।
अब बाजू चील अपने ही बनाए हुए जाल में फंस जाएगी और अपने अंजाम को पहुंच जाएगी। चलो चलो मीनू चिड़िया, हम जाकर छुप जाते हैं, बाजू चील बस आती ही होगी।
काफी देर गुजर जाती है परंतु बाजू चील तो अभी तक नहीं आई थी। फिर अचानक से बाजू चील अपने बेटे के पास से वापस आ रही थी तो इसकी नज़र मरे हुए पक्षी पर पड़ती है।
अरे वाह, मरा हुआ लगता है ये पक्षी, गर्मी के कारण मर गया होगा। चलो एक और भोजन मिल गया मुझे।
बाजू चील जैसे ही उस मरे हुए पक्षी के पास जाती है तो वे उस बड़े से खड्डे के अंदर गिर जाती है। वे खड्डा तो काफी ज़्यादा गहरा था, जिस कारण बाजू चील अब उस खड्डे से बाहर नहीं निकल पा रही थी। फिर सारे पक्षी भी फौरन से वहां पर आ जाते हैं।
बाजू चील, आखिर तुम फंसी गई हमारे जाल में। इसी तरह हम पक्षियों को पकड़ रही थी ना तुम, आज हमने भी तुम्हें इसी तरह पकड़ लिया। वैसे बाजू चील, तुम्हारा उपाय तो बहुत बढ़िया था, आज तुम अपने ही उपाय के कारण खुद पकड़ी गई। मुझे बाहर निकालो वरना मैं किसी पक्षी को नहीं छोड़ूँगी। मुझे बाहर निकालो। दुष्ट चील, अब तुम्हारी मौत आ गई है। तुमने हमारे साथ बहुत बुरा किया है, अब हम पक्षी भी तुम्हें माफ नहीं करेंगे।
फिर तोता पेट्रोल लेकर आता है और वे पेट्रोल उस खड्डे में डालने लगता है। अब सारे पक्षी मिलकर उस खड्डे में आग लगा देते हैं और बाजू चील उसी आग में जलकर मरने लगती है। इस तरह बाजू चील अपने अंजाम को पहुंच जाती है और अब पक्षी दोबारा से सुकून का सांस लेते हैं।